आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री कल वर्चुअल माध्यम से स्व सहायता समूह की महिलाओं से करेंगे चर्चा। मुख्यमंत्री ने स्वच्छ प्रेरणा समारोह में साढ़े आठ हजार से अधिक नियुक्ति पत्रों का किया वितरण और प्रदेश में कल से पांचवीं और आठवीं कक्षाओं की बोर्ड परीक्षाओं की होगी शुरुआत। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल वर्चुअल माध्यम से देश की स्व सहायता समूहों की महिलाओं से चर्चा करेंगे। इस अवसर पर ग्वालियर में कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। गुना में भी प्रधानमंत्री के संबोधन का सजीव प्रसारण किया जाएगा। इसके लिए शुभ विदाई गार्डन में तैयारियाँ की जा रही हैं। मुख्यमंत्री डॉ. मोहन यादव ने मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित अभ्यर्थियों को कहा है कि जन सेवा और जन कल्याण के भाव से शासकीय सेवा में अपने कर्तव्यों का निर्वहन करें। मुख्यमंत्री डॉ. यादव ने विक्रम बेताल के प्रसंगों के माध्यम से प्रशासन और प्रबंधन के सूत्र अभ्यर्थियों से साझा किए। मुख्यमंत्री डॉ. यादव राज्य सेवाओं के अधिकारियों के लिए 110वें और 111वें संयुक्त आधारभूत प्रशिक्षण कार्यक्रम के शुभारंभ सत्र को प्रशासन अकादमी सभागार में संबोधित कर रहे थे। मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा वर्ष 2019 और 2020 के चयनित 210 अभ्यर्थियों के लिए सात सप्ताह का प्रशिक्षण सत्र प्रशासन अकादमी में आयोजित किया गया है। मुख्यमंत्री डॉ. मोहन यादव ने आज लाल परेड मैदान भोपाल में आयोजित स्वच्छता प्रेरणा समारोह में 8500 से अधिक नियुक्ति पत्रों का वितरण किया। साथ ही भोपाल मेट्रो के 8 स्टेशनों का भूमिपूजन भी किया गया है। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा कि एक हफ्ते के अंदर पंद्रह हजार अभ्यर्थियों को और नियुक्ति पत्र प्रदान किए जाएँगे। श्री यादव ने प्रधानमंत्री का आभार जताते हुए कहा कि भोपाल और इंदौर में मेट्रो के लिए राशि मंजूर की गई है। उन्होंने कहा कि जबलपुर और ग्वालियर में भी मेट्रो की सुविधा शुरू की जाएगी। मुख्यमंत्री ने नगरीय निकायों के विकास कार्यों के लिए एक हजार करोड़ रुपए की राशि का अंतरण सिंगल क्लिक के माध्यम से किया। मुख्यमंत्री डॉ. मोहन यादव ने सिंहस्थ 2028 के लिए पशुपतिनाथ मंदसौर, खंडवा स्थित दादा धूनी वाले, भादवा माता नलखेड़ा, ओंकारेश्वर आदि के अधोसंरचना सुधार को सम्मिलित करते हुए उज्जैन इंदौर संभाग को समग्र धार्मिक आध्यात्मिक सर्किट के रूप में विकसित करने को कहा है। मुख्यमंत्री डॉ. यादव आज सिंहस्थ के लिए प्रस्तावित कार्य योजना पर मंत्रालय में आयोजित बैठक को संबोधित कर रहे थे। बैठक में नगरीय विकास और आवास मंत्री कैलाश विजयवर्गीय, राजस्व मंत्री करण सिंह वर्मा, जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट, मुख्य सचिव आदि अधिकारी उपस्थित थे।
बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा कि क्षिप्रा नदी के घाटों का विस्तार किया जाए ताकि बड़ी संख्या में आने वाले श्रद्धालु सरलता से स्नान कर सकें। साथ ही पार्किंग व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2028 में 27 मार्च से 27 मई तक सिंहस्थ महापर्व संपन्न होगा। इस महापर्व में 9 अप्रैल से 8 मई की अवधि में तीन शाही स्नान और सात पर्व स्नान प्रस्तावित हैं। सिंहस्थ महापर्व में लगभग 14 करोड़ श्रद्धालुओं के आगमन का अनुमान है। अतः इंदौर और उज्जैन संभाग के जिलों को सम्मिलित करते हुए सिंहस्थ 2028 के लिए प्रारंभिक कार्य योजना में लगभग 18,840 करोड़ के 523 कार्य प्रस्तावित हैं। प्रदेश में कल से पांचवीं और आठवीं कक्षाओं की परीक्षाएं शुरू हो रही हैं। ये परीक्षाएं बोर्ड पैटर्न पर होंगी। राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा ग्यारह हजार नौ सौ छियासी परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। प्रदेश में इस वर्ष इन परीक्षाओं में एक लाख चौदह हजार नौ सौ छप्पन सरकारी, प्राइवेट स्कूल और मदरसों के लगभग पच्चीस लाख इक्यावन हजार आठ सौ अठारह विद्यार्थी परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। पांचवीं कक्षा में करीब तेरह लाख और आठवीं कक्षा में लगभग बारह लाख विद्यार्थी शामिल होंगे। परीक्षाओं के सुचारू संचालन के लिए स्कूल शिक्षा विभाग ने पृथक से एक आईटी पोर्टल तैयार किया है। आयकर विभाग ने घोषणा की है कि वह उन करदाताओं को पत्र भेजेगा जिनके आयकर रिटर्न में मूल्यांकन वर्ष 2021-22 के दौरान असंगतता पाई गई है। आयकर विभाग ने यह भी बताया है कि इस अवधि में कुछ मामलों में विशेष वित्तीय लेन देन के संबंध में आयकर रिटर्न में दी गई जानकारी में असंगतता पाई गई। साथ ही कुछ मामले ऐसे हैं जिनमें आयकर रिटर्न दाखिल ही नहीं की गई। Madhya Pradesh power generating company के दो ताप विद्युत गृहों सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी और श्री सिंगाजी ताप विद्युत गृह दोंगलिया को फ्लाई ऐश के कुशल प्रबंधन द्वारा शत प्रतिशत सदुपयोग के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी को 500 मेगावाट और श्री सिंगाजी ताप विद्युत गृह दोंगलिया को स्टेट सेक्टर में 500 मेगावाट से ऊपर की श्रेणी में यह पुरस्कार प्राप्त हुए। पिछले दिनों गोवा में यह पुरस्कार दिए गए। इस अवार्ड समारोह को केंद्रीय कोयला मंत्रालय, स्टील मंत्रालय, पावर मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय, पर्यावरण और वन मंत्रालय और सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित किया गया था। ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने इस उपलब्धि के लिए दोनों ताप विद्युत गृहों के संबद्ध अभियंताओं और कार्मिकों को बधाई दी है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री कल अशोकनगर के प्राणपुर में देश के पहले क्राफ्ट हैंडलूम टूरिज्म विलेज का लोकार्पण करेंगे। समारोह में केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया सहित अन्य प्रतिनिधि शामिल होंगे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत छोड़ो न्याय यात्रा आज देवास जिले में पहुंची। जिले के ग्राम दौता में कांग्रेस नेता जयराम रमेश, प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यात्रा के बारे में जानकारी दी। इस मौके पर श्री पटवारी ने लोकसभा में प्रदेश में पंद्रह सीटें कांग्रेस द्वारा जीतने का दावा किया। और नीमच जिले के ग्राम सुवाखेड़ा के जय सांवरिया आजीविका स्व सहायता समूह द्वारा प्राकृतिक फूलों पत्तियों से प्राकृतिक रंग गुलाल तैयार किया गया है। यह प्राकृतिक रंग गुलाल आमजनों के लिए नीमच में विभिन्न स्थानों पर बिक्री के लिए उपलब्ध है।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।